Friends, welcome back to my channel super collection. तो कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा US pizza fast food की franchise किस तरह से लेना है। फ्रेंड्स, ये जो है बहुत अच्छा बिजनेस है और बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है। आजकल जो है फास्ट फूड जो है बहुत ज़्यादा इंडिया में ग्रो कर रहा है। तो इस वजह से मैंने आपके लिए जो US Pizza की franchise लाया हूँ, जहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि US Pizza की franchise किस तरह से लेना है, उसके अंदर हमें जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट होगी। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि हमें जो है कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा और कंपनी जो है कौन-कौन से लोकेशंस में अपनी franchise दे रही है और कौन से लोकेशंस में ऑलरेडी इसकी franchise अवेलेबल है। और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि कंपनी द्वारा हमें Profit Margin कितना दिया जा रहा है और हमें इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किस तरह से करना है। तो ये पूरी बात जानेंगे हम इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जो है अंत तक देखें ताकि बात आपको पूरी समझ में आए। और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो लाल कलर का बटन है उसे सब्सक्राइब करें और घंटी दबा दे, बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें। तो, तो फ्रेंड्स, US Pizza जो है एक अच्छी कंपनी और 1972 में स्टार्ट हुई थी। जो एक लेडी ने जो है यूरोपियन कंट्री में जैसे कि स्वीडन में इसे स्टार्ट किया था 1972 में। और ये कंपनी जो है कि एक से दो साल के अंदर ही कंपनी ने जो है कि बहुत सारी कंट्रीज़ में अपने जो है नए नए आउटलेट ओपन कर लिए। 1994 के अंदर इन्होंने जो है अपना सबसे पहला पिज़्ज़ा शॉप, जो सबसे पहला अपना जो है franchise यूएस जो है इंडिया के अंदर आया बैंगलोर में। बैंगलोर में इन्होंने सबसे पहला अपना आउटलेट ओपन किया। उसके बाद आज 2021 में कंपनी जो है 34 सिटीज़ से ज़्यादा और 12 स्टेट से ज़्यादा स्टेट्स में ऑलरेडी इंडिया के अंदर काम कर रही है। और कंपनी चाह अपना नेटवर्क बढ़ाना चाहती है और इंडिया के अंदर पैन इंडिया में अपनी जो है franchise दे रही है। कंपनी चाहती है कि इसका ब्रांड जो ऑलरेडी नाम है और कंपनी चाहती है कि इसे जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर मिल सके। ऑल ओवर वर्ल्ड में ये जो है बहुत फेमस हो चुका है। जैसे मैंने आपको बताया स्वीडन से इन्होंने स्टार्ट किया था, लेकिन ऑलमोस्ट काफ़ी सारे वर्ल्ड्स के अंदर पहुंच चुका है। और आज हमारे पास इंडिया में भी जो है ऑलरेडी काफ़ी सारी फ्रेंचाइजीज ऑलरेडी इसकी अवेलेबल है। इन्होंने जो है कि एक अपना स्टार्ट किया था जहाँ पर ये जो बहुत अलग अलग वैरायटीज़ के veg pizza, non veg pizza, desi veg pizza, desi non veg pizza, इनके पास बहुत अलग अलग ब्रांड है। और ये सबसे यूनिक जो है इनका चीज़ है वो जो बेस होता है पिज़्ज़ा का, जो ब्रेड होता है वो एकदम सॉफ्ट और बहुत अच्छा है। वो जो खुद बनाते हैं खुद, और जो है कि बहुत अच्छा है, जिस वजह से जो है बहुत ज़्यादा ग्रो हो रहा है। यहाँ पर आपको मेन्यू में जो है मिलता है starter, salad, pasta, wrap, dessert, dessert, beverage, pizza, bread, ये सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पर रखनी होती है। तो अगर आप इसकी franchise लेते हो तो आपको जो है ये सारी चीज़ें रखनी होगी। आपको जो है कंपनी शेफ़ हायर करके देगी, आपको जो है इसके साथ वर्क करना होगा।
तो इसके लिए आइए जानते हैं फ्रेंड्स कि हमें कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट होगी। तो सबसे पहले तो ज़मीन टोटली डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा रेस्टोरेंट ओपन करना चाहते हैं। यानी आप जो है सिर्फ एक रेस्टोरेंट शॉप ओपन करना चाहते हैं, वहाँ से आप जो है कि कस्टमर्स को जो है कि स्ट्रीट फूड की तरह खड़े रह के खाने का ऑप्शन दे रहे हैं या छोटी सी स्पेस में खाने का ऑप्शन दे रहे हैं, या फिर आप चाहते हैं कि जो है टेक अवे हो और छोटा सा ऑप्शन हो खाने का, या आप चाहते हैं रेस्टोरेंट टाइप बनाना, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप जो है मिनिमम एक छोटी सी शॉप के अंदर भी स्टार्ट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको जो है कि एक शेफ़ और एक वर्कर हायर करने होंगे। अगर आप खुद काम कर रहे हैं तो आपको वर्कर हायर करने की ज़रूरत नहीं, एक शेफ़ से काम हो जाएगा। तो कम से कम कंपनी को जो है 300 स्क्वायर फीट और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 1500 से 1600 स्क्वायर फीट ज़मीन की रिक्वायरमेंट है। अगर आपके पास जो है 300 स्क्वायर फीट ज़मीन अवेलेबल है तो एक शॉप है मतलब आपके पास, तो वहाँ पर आप जो है कि एक रोक रख सकते हैं, वहाँ पर आप जो है कि इसके पिज़्ज़ाज बना के जो आप सेल कर सकते हैं। आपके पास कस्टमर्स आएंगे जो भी है खड़े रह के खा रहे हैं। इंडिया में तो ये भी आजकल कॉमन है फास्ट फूड के लिए, या तो फिर आप डिलीवर कर सकते हैं। उसके अलावा आप जो है कि इससे बड़ा अगर ओपन करना चाहते हैं 500 स्क्वायर फीट में तो वो भी आप बना सकते हैं। आप जो है कि कस्टमर्स को खड़े रह के खाने का ऑप्शन या दो चार जो है कि टेबल्स लगा दिए वो भी आप कर सकते हैं। अगर आप बड़ा रेस्टोरेंट टाइप बनाना चाहते हैं तो 1500 स्क्वायर फीट ज़मीन है आपके पास तो वो बना सकते हैं। सबके लिए जो है इन्वेस्टमेंट जो है अलग होता है। आपको मैं बता दूं मिनिमम आप जो छोटे से छोटा अगर 300 स्क्वायर फीट का शॉप बनाते हो तो अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख रुपये आपको जो है इन्वेस्टमेंट करना होगा। और अगर आप बड़ा रेस्टोरेंट टाइप बनाते हो तो 31 लाख रुपीस आपको अप्रॉक्सीमेटली इन्वेस्टमेंट करना होगा, जिसमें से कंपनी द्वारा जो है 2 से 5 लाख रुपए अप्रॉक्सीमेटली फ्रेंचाइजी फ़ीस होता है। और उसके अलावा बाकी का जो इन्वेस्टमेंट है वो आपका जो है जो आप बनाएंगे, फर, जो कंपनी जो है फर्नीचर बनाएगी, इंटीरियर बनाएगी, जो रॉ मटेरियल लगेंगे आपको, जो है प्रोडक्ट्स लगेंगे, कंपनी जो है कि कुछ मटेरियल देती है और कुछ मटेरियल आपको जो है ब्रांड से लेने होते हैं जहाँ पर कंपनी आपको जो है टाई अप करके देती है, तो आप उनसे ले सकते हो। और जो है 7.5% का जो है लॉयल्टी कमीशन होगा। लेकिन इसकी अच्छी बात यह है फ्रेंड्स के 14 से 16 महीने में आपको जो है रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिल जाएगा। जो भी आपने इन्वेस्ट किया 14 से 16 महीने में आपको जो है रिटर्न कर देती है कंपनी। इसका जो है जो एग्रीमेंट होता है वो 5 साल का होता है। उसके बाद अगर आप इसे रिन्यू करना चाहते हो तो आप रिन्यू कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया कम से कम 300 से 1500 स्क्वायर फीट ज़मीन की रिक्वायरमेंट है। और छोटी शॉप लेंगे तो 10 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट रहेगा, बड़ी शॉप लेंगे तो इकतीस लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट जा सकता है। तो अगर आप जो है इसकी फ्रेंचाइजी लेते हैं फ्रेंड्स तो बहुत अच्छा कमा सकते हैं, क्योंकि ये वर्ल्ड की इंडिया की जो है third largest pizza pizza company में से एक कंपनी है। इंडिया की तीसरे नंबर पे आती है पिज़्ज़ा कंपनी में US Pizza. इसके पास जो है 12 अलग अलग टाइप्स के जो है पिज़्ज़ा अवेलेबल है, जहाँ पर अमेरिकन नॉनवेज एंड देसी नॉनवेज। अमेरिकन में जो है अमेरिका में जो चलता है वो देसी यानी इंडियन जो रहेगा वो। इसके पास जो है डेजर्ट है, ice cream, hot chocolate fudge, brownie fudge है, ये सारी अलग अलग चीज़ें इनके पास ऑलरेडी अवेलेबल है। इनकी फ्रेंचाइजी लेते हो फ्रेंड्स तो अप्रॉक्सीमेटली कंपनी द्वारा Profit Margin 40% का Profit Margin आपको मिल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ा Profit Margin है और ये जो है बहुत अच्छा है।
क्योंकि फूड इंडस्ट्री में जो आपको Profit Margin मिलता है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए आज ये कोरोना काल आ चुका है, सारी चीज़ें बंद हो चुकी है, शॉप्स वगैरह बंद हो चुकी है जो नॉर्मल है, लेकिन फूड एक जो चीज़ है जो कि एसेंशियल में आ रहा है, भले आप डाइनिंग नहीं करा सकते लेकिन take away delivery option available है और कंपनी आपका जो है स्विगी जोमेटो के साथ टाई अप करवाती है, तो आप जो है उनके साथ जुड़ के अपना जो है कि प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। कंपनी का खुद का एक एप्लीकेशन है, लोग आपके यहाँ पर उससे भी ऑर्डर दे सकते हैं, या तो फिर जो जोमेटो और स्विगी के द्वारा भी जो है कि कंपनी को आप ऑर्डर दे सकते हैं। और उसी के अलावा कंपनी का जो है कॉल सेंटर भी अवेलेबल है, उस कॉल सेंटर के द्वारा कॉल करके भी लोग जो है ऑर्डर प्रोसेस करते हैं और आपको जो है जो भी ऑर्डर मिला है आपको उसे सर्व करना है कस्टमर को। आपका जो है, आपको जो है कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किस तरह से करना है, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दे दिया है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आपको तो सीधा franchise detail का ऑप्शन आएगा, जहाँ पर आपको आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और एड्रेस डालना है। आपकी सिटी सिलेक्ट करना है, आपके पास ज़मीन ऑलरेडी अवेलेबल है, आप ज़मीन लेने का प्लान करिए, सारी डिटेल लिखना है। एक नीचे कॉलम रहेगा, उसके अंदर आपको जो है डिटेल डिस्क्रिप्शन लिखना है कि आप अब तक क्या काम कर रहे थे, आप अब तक आपका बिजनेस स्किल क्या है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, वो सारी चीज़ें इसके अंदर लिख के सबमिट करना है। फिर कंपनी आपके एक्सपीरियंस के बेस पे अगर इंटरेस्टेड होती है तो आपको जो है कांटेक्ट करेगी और कंपनी द्वारा आपको जो है कि सारी चीज़ें हेल्प की जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इनकी franchise लेना चाहते हैं तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। आप एटलीस्ट जो है कि कुछ एक्सपीरियंस आपके पास जो है होटल लाइन का या फास्ट रेस्टोरेंट का आपके पास होना चाहिए। आपको इनके साथ काम क्यों करना, पिज़्ज़ा तो नॉर्मल आप खुद भी बना के बेच सकते हैं, लेकिन ये जो आप खुद बनाएंगे तो टेस्ट अच्छा होगा तो लोग आएंगे, आपका कुछ यूनिक चीज़ होगी तो लोग आएंगे, और नया नया चालू होगा तो इतना थोड़ा मुश्किल है। एक ब्रांड है US Pizza हुआ होगी तो ब्रांड है, तो लोग आपके पास ऑटोमेटिकली आपके पास कस्टमर्स बन जाते हैं। Thirty to forty percent customers brand के नाम से आ जाते हैं आपके पास, और बाकी के जो कस्टमर्स है आपको जो है आपका टेस्ट, आपका जो है कि कस्टमर्स एक्सपीरियंस किस तरह से होता है, आप कस्टमर्स को सर्विस कौन सी देते, कैसी देते, उसके ऊपर डिपेंड करके आपके पास और कस्टमर्स आ जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये जो है बहुत अच्छा बिजनेस है, आप इसके अंदर रजिस्टर्ड करके ज़्यादा से ज़्यादा इनकम अर्न कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर इसे पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और इस चैनल को जो है सब्सक्राइब करें friends. Thank you very much for watching.